फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेके आई हूँ और वो भी सिर्फ दो बिस्किट के पैकेट से, यानी कि पाँच पाँच वाले दो बिस्किट के पैकेट दस रुपये में ही आपकी बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनने वाली है और आप इसे ज़रूर ट्राई भी करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर ही देखना।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepika और stay healthy with Deepika में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आज की मज़ेदार रेसिपी बनाने के लिए दो बिस्किट के पैकेट लिए हैं। ये पाँच पाँच वाले बिस्किट के पैकेट हैं, टाइगर वाले। आप कोई भी चॉकलेट बिस्किट ले सकते हैं। ये देखिए, ज़्यादा बिस्किट इसमें नहीं आते, सिर्फ यही बिस्किट आते हैं और इन्हीं बिस्किट से हमारे बहुत सारी रेसिपी बनके तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए, मैंने पैकेट खोल लिए हैं। अब इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में ऐसे हम हाथों से ही क्रश कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। यही रेसिपी आप मार्केट से ख़रीदने जाओगे ना तो बहुत कॉस्टली आपको मिलेगी। तो ये देखिए, इनको हाथों से मैंने क्रश करके एक मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल दिया है और साथ ही इसमें बिल्कुल थोड़ा सा हम coffee powder डालेंगे। coffee powder डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसके अंदर आएगा। याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा हमने coffee powder इसमें नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है और बिल्कुल फाइन सा इसका हमने पाउडर बना लेना है। ये देखिए, बिल्कुल फाइन हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। अब एक मिक्सिंग बोल में इसे हम डाल लेंगे और अब लेंगे हम पानी का एक गिलास और चम्मच से इसमें हम पानी डालेंगे। चम्मच से क्यों बता रही हूँ मैं, क्योंकि एकदम से अगर ज़्यादा पानी हो गया ना तो हमारी जो रेसिपी बनेगी वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डालना है और इसका बिल्कुल ऐसे स्मूथ सा पेस्ट हमने बना लेना है। कम से कम तीन मिनट तक हमने इसे फेंटना है। ये देखिए, अच्छी सी ऐसे शाइन आ जाएगी ना, फ्लफी सा जब ये बन जाए तो it means ये हमारा बैटर बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम ऐसे एक गिलास लेंगे और एक पाइपिंग बैग लेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो जिसमें दूध आता है ना, दूध की थैली होती है, उस टाइप से आप कोई पे, पेपर ले सकते हैं और इसमें हम सारा का सारा बैटर हमारा डाल लेंगे। दूध की थैली में बहुत अच्छे से बन जाता है। मेरे पास ये था तो मैं अभी यही ले रही हूँ। कोई दूसरी टाइप की कोई थैली हो आप उससे भी बना सकते हैं। घर में जैसे भी इस तरह की थैली पड़ी हो तो आप इजीली इसे बना सकते हैं। ये देखिए, बिस्किट का सारा पेस्ट मैंने इसके अंदर डाल लिया है और ऊपर से मैं रबर बैंड लगा दूंगी ताकि ये ऊपर तक ना निकले। ये देखिए, बहुत ही इजीली इसके अंदर हमारा बैटर डाल दिया है। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है गाइस। और ये देखिए, आगे से हम ना कैंची से बिल्कुल छोटा सा कट लगा देंगे, ज़्यादा बड़ा कट हमने नहीं लगाना। और यहाँ मैंने ले लिया है एक butter paper और butter paper पे ऐसे बिल्कुल छोटे-छोटे डॉट लगा के और ऊपर ऐसे नोक निकाल देनी है। बहुत ईजिली बन जाते हैं, ऐसे हमने इसके ऊपर बना देने हैं। अगर आपके पास butter paper नहीं है तो कोई नॉर्मल आप पेज ले सकते हैं और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल या घी से आप ग्रीस कर सकते हैं, तो आपका butter paper बहुत ईजिली घर पे बनके तैयार हो जाएगा।
तो ये देखिए सारे ही पेपर के ऊपर मैं ऐसे डॉट लगा लूँगी और इन्हीं दो बिस्किट के पैकेट से हमारे दो butter paper फुल भर चुके हैं, मतलब कि इतने सारे हमारे डॉट बनके तैयार हो चुके हैं। अब इन डॉट को हम धूप में सुखा देंगे चार से पाँच घंटे के लिए। अगर आपके पास धूप नहीं आती है तो आप नॉर्मली पंखे के नीचे या नॉर्मली वैसे भी सुखा सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा, शायद आपको बीस से बाईस घंटे भी लग सकते हैं नॉर्मली ऐसे सुखाने में। और ये देखिए मैं आपको शूट करके दिखा रही हूँ, अगले दिन मैंने नॉर्मली घर पे ही सुखाया था इसे बिना धूप के। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारे चोको चिप्स बनके तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितने क्रिस्पी करारे हमारे चोको चिप्स बनके तैयार हो चुके हैं, बिल्कुल मार्केट स्टाइल। किसी भी आइसक्रीम पे, कुल्फ़ी पे या केक पे आप इनको डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप इन्हें ज़रूर ही ट्राई करना, बहुत ईजिली बन जाते हैं। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।